हाई फ्रेंज मैं आज एक बेंगॉली स्पेशल पीठे रेसिपी लेके आई हूँ मैं ये रेसिपी बहुत असान तरीका से आपके साथ शेयर करूंगी उमीद करती हुए ये आपको अच्छा लगे तो सबसे पहले चावल को भीगो के रखना पड़ेगा ओवर नाइट क्यू मैं यहाँ पे चावल को धो लेना है सबसे पहले और भीगो के रखेंगे चार घंटा के लिए हलका गरम पानी से मैं मैं यहाँ पे 350 ग्रैम्स अरवा चावल ली हूँ चावल चार घंटा के बाद अच्छा से फूल गया है मैं भी यहाँ पे चार घंटा के लिए हलका गरम पानी से भीगो के रखी थी देखिए अच्छा ऐसे चावल फुल गया है इसे अभी मिक्सर ग्राइंडर जार में एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे लेकिन ध्यान रखना है ज्यादा पानी देके इसको ग्राइंड नहीं करना है जितना आप से कम पानी उज हो उतना ही बोल में उसको ट्रांसपर कर लेंगे अभी एक पैन में आधा कप पानी डालके पानी को अच्छा से गरम कर लेंगे और उसके बाद इसमें मिलाएंगे 350 ग्राम गूर और गूर को ये पानी में मेल्ट करना है गूर जैसे नॉर्मल गूर होता है वही वाला अप लीजिए औ गूर को ज़ादा देर आपको बॉय नहीं करना है पानी में जब तक गूर मेल्ट ना हो जाए तब तक आप बॉय Ikीजिये और यह पे पानी आप ज्यादा मत दी जिए आधा का पानी में आप कोशिश कीजिये गूर को मेल्ट करने के लिए क्योंकि यह बैटर में हम देखिए गूर मेल्ट अच्छा से हो गया है, अभी ऐसी गरम में हमें डालना है बैटर में, गरम रहते ही इसको डालना है और इसको हम चान के डालेंगे, क्योंकि गूर में बहुत सारा गंदिगी रहता है कभी-कभी, तो यह चंदी में आ जाएगा, लेकिन इसको आप एकद इसमें अच्छा से पहले मिला लेंगे क्योंकि मैदा में लंप जल्दी आ जाता है तो बैटर के साथ मैदा अच्छा से मिला लेंगे और इसमें डाल देंगे एक पिंच नमक नमक से टेस्ट का बैलेंस आता है तो नमक अब जरूर डालिए इसमें और मैदा अच्छा से जब मिल जाएगा तब इसमें डाल देंगे आधा कप सूजी सूजी मैदा को मिलाने के बाद ही डालिएगा एक साथ अगर अब डाल दीजिएगा तो एक लंप हो सकता है तो एक बर मैदा को अच्छा से मिला लीजिए उसके बाद सूजी को मिलाईए अभी सूजी के साथ बैटर अच्छा से मिक्स कर लीजिए क्योंकि ये बैटर एकदम स्मूथ होना चाहिए एकदम डिवन जैसा तो धीरे-धीरे करके सारा चीज हमको मिलाना है देखिए बैटर को एकदम ऐसे ही स्मूथ बनाना है तो हलका सा पतला बनाईएगा अगर आपको ये जगा में दिख रहा है बैटर थोड़ा सा गारा है तो आप थोड़ा सा गरम पानी उसकर लीजिए और बैटर को एकदम पतला ऐसे बनाईए क्यूंकि बैटर में हम सूजी डाले हैं और इससे सूजी जल्दी फुल जाता है तो ये गारा बन सकता है तो ये बैटर आपको थोड़ा सा पतला बनाना है तो अभी इसको हम रेस्ट में रख देंगे दो घंटा के लिए अभी दो घंटा के बाद अब बैटर देखिए बहुत अच्छा से सेट हो गया है तो बैटर का कंसिस्टेंसी ऐसा होना चाहिए आपका अगर बैटर गारा हो गया तो आप इस समय भी थोड़ा सा पानी एट कर सकते हैं लेकिन कंसिस्टेंसी ज़्यादा गारा नहीं होना चाहिए बैटर को बहुत अच्छा से भी फेटना है जितना अच्छा आप फेटिएगा उतना ही पीठा बहुत अच्छा बनेगा फुला फुला तो इसको अभी अच्छा से फेट लीजिए जितना हो सके बैटर को 5-7 मिनिट फेटना है अच्छा से मैं यहाप पे बैटर अच्छा स प्रइट ली हूँ 5-7 मिनिट अभी इसको फ्राइ करेंगे एक पैन में तेल अच्छा से गरम कर लेंगे और इसमें बीच में डालेंगे बैटर और अभी गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर देंगे जैसे कि ये अच्छा से फुल जाए बैटर गारा होता है तो ये तुरंत ए एकदम आप देखिए धीरे-धीरे करके ये फुलते जाएगा ऐसे जब ऐसे अच्छा से पूरी जैसा फुल जाएगा इसके उपर हम थोड़ा सा तेल कर्ची दे के ऐसे कर देंगे और इसको हिला देंगे एक साइड जब अच्छा से ये फ्राई हो जाएगा तब ही इसको हम टर्ण करेंगे अब ये एक साइड अच्छा से हो गया है अभी ऐसा टर्ण कर लेंगे आपको ध्यान रखके गैस का फ्लेम एकदम लो करकी इसको फ्राई करना है जब ये फुल जाएगा उसके बाद ही आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए एकदम हाई में इसको फ्राई मत कीजिए हाई में फ्राई करने से अंदर से एकदम कच्छा रहेगा तो ये एकद मिक्स कर लिजए अच्छा से 4-5 बार उसके बाद ही बैटर ऐसे लेके उसको फ्राई में डालीए बैटर को अगर मिक्स करके नहीं किजएगा तो बैटर नीचे से गारा होते रहेगा और अच्छा से ये फुलेगा भी नहीं तो हर बार आप फ्राई करते समय हैं पात छे बार अच्छा से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद बैटर को बीच में ऐसे डालिए। डालने के तुरंद भादी गैस का फ्लेम हाई कर दीजिए। और जब ऐसे अच्छा से उपर से फुल लग जाएगा तब गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए। तो यही सब करके उठा लेंगे क्योंकि बैटर गारा रहता है तो इसको मीडियम टू लो फ्राइब करना है तो इसे अंदर तक अच्छा से पक जाएगा तो ऐसे करके हाप मीडियम टू छू को फ्राइब कीजिए और एक साइड होने के बाद इसको टर्न कर दीजिए च्रेडिशनल वेप हम लोग के पास सभी के पास बहुत टाइम कम रहता है तो मेरा कोशिश यही रहता है बहुत कम टाइम में परफेक्ली कोई रेसिपी आपके साथ शेयर करें उमीद करती हूँ की रेसिपी आपको अच्छा लगेगा एक बार इसको आप जरू ट्राइ कीजिए रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे नए आए तो सस्क्राइब किये बगर मत जाएए थैंक यू